आप देख रहे हैं DD Kashir, एहसास कश्मीर का।
नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम Pakistan Reporter में मैं अर्जुमंद अली ख़ान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की बढ़ती खिलाफ वर्जी और बेगुनाह अफराद की जबरन अगवाकारी को लेकर मच रहे हाहाकार के अलावा सियासी और समाजी बदहाली पर खुसूसी रिपोर्ट्स आपको दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र Pakistan Reporter के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। UNHRC में कश्मीरी राग पर पाकिस्तान को भारत ने फिर किया शर्मसार। पाकिस्तान में ज़रूरी दवाइयों की कीमतों में भारी इजाफे पर मचा हाहाकार। और मरियम नवाज ने ज़िमनी चुनाव में धांधलियों पर एजेंसियों को ठहराया कसूरवार। सबसे पहले रुख करते हैं स्विट्ज़रलैंड के जनेवा शहर का और जायज़ा लेते हैं UNHRC यानी United Nations Human Rights Council के 46वें सालाना इजलास में अलापे गए कश्मीरी राग को लेकर पाकिस्तान की हुई शदीद फजीहत का। UNHRC के इजलास में भारत की नुमाइंदा सीमा पुजानी ने राइट टू रिप्लाई में जम्मू कश्मीर समेत दुनिया भर में दहशतगर्दी और अक़लियती फ़िरक़ों के ख़िलाफ़ जुल्म ज़्यादतियों को बढ़ावा देने वाले पाकिस्तान को आईना दिखाकर पूरी आलमी बरादरी में शर्मसार कर दिया।
जवान आज यहाँ पे मौजूद हैं, आपके लिए एक इंस्पिरेशन बुरहान वानी। वो क्यों? उसने अपनी जान की कुर्बानी दी और वो तमाम माएं बहनें जो लाजवाल कुर्बानियां दे रहे हैं, आज उनकी नजरें पाकिस्तान के पार्लियामान पे, कश्मीर कमेटी पे और आप और इस कौम और पाकिस्तानी कौम के जवानों पे और बच्चों और बच्चियों पे पड़ी हुई हैं। आज बहुत रोना धोना कर लिया, बहुत मुख्तलिफ ऐवानों में अपनी माजी और कुर्बानियां और तमाम जो जुल्म और बर्बरियत की दास्तानें बताते बताते थक गए, लेकिन दुनिया ने हमारी बात उस लेवल पे नहीं सुनी।
जिस पाकिस्तान के हुक्मरानों की पड़ोसी मुल्कों समेत दुनिया भर में दहशतगर्दी और बदअमनी की आग भड़काना रियासती पॉलिसी हो, उस पाकिस्तान के हुक्मरानों का बैनुल अक़वामी बिरादरी में रुसवाई और तन्हाई से दो चार होना लाजमी है। ये सच्चाई UNHRC यानी United Nations Human Rights Council के जनेवा में मुनाक़िदा 46वें इजलास के दौरान सामने आई। हस्बे दस्तूर पाकिस्तान की जानिब से इस इजलास में एक बार फिर कश्मीर का राग अलापा गया, लेकिन भारत की सेकंड सेक्रेटरी सीमा पुजानी ने UNHRC के इजलास में राइट टू रिप्लाई के तहत पाकिस्तानी नुमाइंदे को भारत के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी से बाज आने की वार्निंग देते हुए पूरी आलमी बिरादरी को ज़मीनी हकाइक से बाबर कराया।
India is exercising its right of reply in response to the statement by representative of Pakistan during the high-level segment. We reiterate that the entire Union territories of Jammu and Kashmir and Ladakh are an integral and inalienable part of India. The steps taken by the government to ensure good governance and development in these union territories are our internal matters.
दुनिया के सबसे बड़े जमहूरी और सेकुलर मुल्क भारत समेत दीगर मुहज्ज़ब ममालिक में अक़लियती फ़िरकों के हुकूक की दुहाई देने वाले पाकिस्तान में अक़लियती फ़िरकों को जिस कदर आए रोज़ ज़ुल्म ज़्यादतियों का शिकार बनाया जा रहा है, उससे पूरी आलमी बिरादरी बखूबी वाकिफ़ हो चुकी है। यही वजह रही कि UNHRC के इजलास में भारतीय सेक्रेटरी सीमा पुजानी ने पाकिस्तान में अक़लियती फ़िरकों के मजहबी मकामात पर खुलेआम हो रहे हमलों और अक़लियतों की नाबालिग लड़कियों को अगवा बराए जबरन निकाह के मजहब तब्दील पर मजबूर किए जाने के इंसानियत सोज़ वाक़यात पर खूब आईना दिखाया।
The violence, institutionalized discrimination, and persecution faced by Pakistan's minorities, including Christians, Sikhs, and Hindus, has continued unabated. There have been frequent attacks on the places of worship of minority communities, a grave violation of their right to freedom of religion and belief. The condition of women belonging to minority communities, notably Hindus, Sikhs, and Christians, remains deplorable.
Pakistani फ़ौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा सूबे में दहशतगर्दों की पुश्त पनाही के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले बलोचों और पश्तूनों की जबरन अगवाकारी और उन्हें खुफिया टॉर्चर सेलों में मावराए अदालत कत्ल करके मसखशुदा लाशें जंगलों में फेंके जाने के इंसानियत सोज़ वाक़यात का भी हवाला दिया। सीमा पुजानी ने UNHRC के इजलास में यही नहीं, पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले नेशनल पार्टी बलूचिस्तान के सीनियर लीडर और मारूफ इंसानी हुकूक कारकुन इदरीस खट्टक को स्वाबी से जबरन अगवा करके लापता किए जाने के वाक़े को पूरी इंसानियत के लिए शर्मनाक बताया सीमा पुजानी ने। एमनेस्टी इंटरनेशनल और ह्यूमन राइट्स वॉच जैसे इंसानी हुकूक के आलमी इदारों को पाकिस्तान में जबरन अगवा शुदा लापता अफराद के बारे मालूमात फराहम कराने वाले इदरीस खट्टक को बरतानवी एजेंट बताकर पाकिस्तान में मिलिट्री कोर्ट में मुकदमा चलाया जा रहा है।
In September 2020, UN human rights experts condemned the enforced disappearance of Idris Khattak, a former consultant with Amnesty International and Human Rights Watch. Mr. Khattak had himself worked on reports on enforced disappearances in Pakistan's federally administered tribal areas before disappearing himself.
Pakistan में अमरीकी सहाफ़ी डेनियल पर्ल को कत्ल करने वाले उमर शेख समेत दीगर मुजरिमों को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से रिहा किए जाने को जंगल राज की बदतरीन मिसाल और दहशतगर्दों की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी का हिस्सा बताया। UNHRC के सालाना इजलास में भारत की सेकंड सेक्रेटरी सीमा पुजानी ने। पाकिस्तान में दहशतगर्दों की सरकारी पुश्तपनाही का ही नतीजा है कि FATF यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पेरिस में हुए हालिया 3 रोज़ा इजलास के बाद पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने से साफ इनकार ही नहीं किया, बल्कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट से बचने के लिए जून तक का आखिरी अल्टीमेटम भी दे दिया है। FATF ने अपने फैसले में कहा है कि पाकिस्तानी हुकूमत ने यूनाइटेड नेशंस की पाबंदी वाले दहशतगर्दों के खिलाफ तक कोई सख्त कार्रवाई नहीं की। ताहम पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट से बचने और FATF के दहशतगर्दी के खिलाफ 27 नुकाती एजेंडे पर मुकम्मल अमल दरामद के लिए जून तक आखिरी मोहलत दी गई है।
अब बात पाकिस्तान में बढ़ती बेरोज़गारी और मुआशी बदहाली के आलम में महंगाई में हो रहे मुसलसल इजाफे की। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज़ होने से कबल बैरूनी कर्जा लेने पर खुदकुशी करने के बुलंदोबांग दावे करने वाले वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत ने IMF से रिकॉर्ड तोड़ कर्जा लिया। नतीजतन इमरान खान हुकूमत को अब IMF की शर्तें पूरी करने के लिए पाकिस्तान में आए रोज़ पेट्रोलियम मसनूआत, बिजली और गैस जैसी बुनियादी ज़रूरियात के निरखों में बेतहाशा इजाफा करना पड़ रहा है। ताहम इमरान खान हुकूमत ने पाकिस्तान में दवा साज कंपनियों को ज़रूरी दवाइयों की कीमतें बढ़ाने की खुली छूट देकर गरीबों की मुश्किलें मज़ीद बढ़ा दी हैं।
Pakistan के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत एक तरफ गुर्बत हटाओ मुहिम चलाने और गरीबों को इंसाफ सेहत कार्ड के तहत 7,20,000 रुपए तक के हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलियत देने के फरेबी वायदे कर रही है, दूसरी तरफ इमरान खान की हुकूमत ने पाकिस्तान में दवा साज कंपनियों को अद्वियात की कीमतों में मनमाना इजाफा करने की मंजूरी देकर माली बदहाली से दो चार गरीबों को इलाज मुआलजे तक से महरूम कर दिया है। यही वजह रही कि पाकिस्तान में अद्वियात की कीमतों में भारी इजाफे के खिलाफ लोगों ने शदीद गम व गुस्से का इजहार किया।
ये ज़ाहिर सी बात है, अगर वापस पुरानी कीमतों पे आ जाएगी। अब हर बंदा जितनी प्राइस इन्होंने बढ़ा दी है, कॉस्ट से बाहर हो रही है, हर बंदा नहीं परचेज़ कर सकता। एक टैबलेट की प्राइस थी 18 रुपये, उसकी प्राइस हो गई है एक हफ्ते के अंदर 58 रुपीज़। अब वो कौन बंदा खाएगा?
हम तो बस यही कहेंगे कि देखें कि एक गरीब आदमी है ना, अगर ठीक है, अगर वो 1000 मेडिसिन का 1000 रुपया खर्च करेगा ना, अगर उसने 1000 रुपये कमाने के लिए सारा दिन सुबह से लेकर रात तक उससे मुश्किल करनी है, और सुबह जब वो निकलेगा शाम तक पहुंचेगा, 1000 तो वो कमा के घर लेके जाएगा। ठीक है, अगर 1000 की वो मेडिसिन आ जाएगी तो उसमें वो घर में क्या खाएगा और मेडिसिन में क्या लेगा, उससे ज़ाहिर बात है उसका जो मरीज़ है वो मरने पर एंड पे चला जाएगा।
ये एहतजाजी मनाजिर हैं बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा के। क्वेटा समेत पूरे बलूचिस्तान में मेडिसिन्स यानी अद्वियात की कीमतों में भारी इजाफे को लेकर शटर डाउन हड़तालें की गईं और क्वेटा सिविल हॉस्पिटल के सामने बलूचिस्तान की ताजिर तंजीमों की जानिब से शदीद एहतजाजी धरना तक दिया गया।
मेडिकल स्टेशन वालों का और इनका साथियों का कि उसने एक बहुत अच्छा कदम उठाया और इस दवाई का बाइकाट कर दिया, जिसने 500 के बजाय 500 400 रुपये इसने महंगा किया है। तो ये बलूचिस्तान की तरफ से तमाम बलूचिस्तान के मेडिकल स्टेशन वालों ने इसका बाइकाट कर दिया। आज से इसका बाइकाट है तमाम बलूचिस्तान में। ये बहुत अच्छा इकदाम है। मीडिया वालों से हमारा अपील है कि इनको बेहतरीन से बेहतरीन कवरेज दी जाए, क्योंकि ये तमाम गरीब आवाम का मसला है, तमाम ताजर बिरादरी का मसला है, तमाम मेडिकल स्टेशन का मसला है।
All Balochistan medical stores association, all Balochistan medical traders association और अंजुमन ताजिरान के मुश्तरका धरने में शामिल कारोबारियों ने कहा कि इमरान खान की हुकूमत एक तरफ पाकिस्तान में तब्दीली और गरीबों की फलाह बहबूद के दावे कर रही है, दूसरी तरफ बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भारी इजाफा करने के अलावा अब गरीबों का जिंदगी जीना और मरना दोनों इलाज मुआलजे के बुनियादी हक तक से महरूम रखने की साजिशें कर रही है।
कल दवाई का कीमत 140 रुपए, आज दवाई का कीमत 490 रुपए। कल एक दवाई की कीमत 83 रुपए, आज 187 रुपए।
मेरे ख्याल में सूबाई हुकूमत ने हाथ हाथ पे रख कर सब ठीक है वो नारा लाप रही है कि सब ठीक है। कहाँ है हमारा सूबाई वजीर सेहत? खुदारा इन लोगों को कंट्रोल कीजिए, इन कंपनियों वालों को, इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए।
अंजुमन ताजिरान के सरबराह अब्दुल रहीम काकड़ ने बताया कि पाकिस्तानी फ़ौज और खुफिया एजेंसियों के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में हुकूमत या कानून महज बराए नाम है। दरअसल बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौज का मुतवाज़ी निज़ाम और जंगल राज चलता है, इसलिए बलूचिस्तान में बाअसर क़ुव्वतें गरीब बलोचों का जबरन इस्तेहसाल करना पैदाइशी हक मानती है।
हमारे इस बदनसीब सूबे में, फिर हमारे इस बदनसीब शहर में कोई कानून नाम की कोई चीज़ नहीं, कोई हुकूमत नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। जो आया जो गया, जिसने जो किया कर लिया। ये कंपनियों वालों ने तो आप यकीन जानो गरीबों का, आवाम का, हमारे मेडिसिन वालों का, हमारे मेडिकल वालों का कमर ही तोड़ दिया। हमारे साथी कहते हैं, ये एक बात आप नोट कर ले, हमारे मेडिकल एसोसिएशन वाले और हमारे मेडिसिन वाले कहते कि जब हम गाहक को, कस्टमर को दवाइयाँ देते तो कसम से हमें शर्म आती है कि हम कीमत बोलते हुए।
पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान और army chief general Qamar Javed Bajwa ने बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा में एक हॉस्पिटल का संगे बुनियाद रखा था और क्वेटा में UAE यानी मुत्तहिदा अरब अमीरात की माली मदद से तामीर होने वाले कार्डियक हॉस्पिटल का संगे बुनियाद रखने के बाद सीपेक व ग्वादर पोर्ट जैसे चाइनीज़ मंसूबों की मुखालफत छोड़ने पर बलूचिस्तान के लोगों को तरक्की और खुशहाली देने के दावे किए गए, लेकिन पाकिस्तानी हुक्मरानों ने अपने वायदों के बरक्स ज़रूरी अद्वियात की कीमतें बढ़ाकर मुआशी बदहाली से दो चार बलोचों की मुश्किलें मज़ीद बढ़ा दी।
अब रुख करते हैं पाकिस्तान के पंजाब सूबे के सियालकोट ज़िले के दस्का कस्बे का, जहां ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तानी फ़ौज की कठपुतली इमरान खान हुकूमत की जानिब से खुलेआम की गई धांधलियों को लेकर सियासी कोहराम मचता रहा। पोलिंग के रोज़ शदीद फायरिंग में दो सियासी कारकुनों के बहीमाना कत्ल के बाद opposition party Pakistan Muslim League Nawaz की वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज दस्का पहुंची और उन्होंने वोटर्स को खौफ व हिरासा और तकरीबन 2 दर्जन पोलिंग अफसरान को अगवा करने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान और हुकूमती एजेंसियों को कसूरवार ठहराया।
पाकिस्तानी फ़ौज और खुफिया एजेंसी ISI के कठपुतली वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी पार्टी PTI की हुक्मरानी वाले पंजाब सूबे में पार्लिमानी हल्का नंबर 75 में जिमनी इंतखाबात में धांधलियों के लिए जमकर तानाशाही हरबे इख्तियार किए। वोटर्स को खौफ व हिराशा करने के लिए सरेआम गोलियां बरसाकर सियासी कारकुनों को हलाक और ज़ख्मी किया। लेकिन तमाम तानाशाही हरबों के बावजूद अपोजिशन पार्टी PMLN यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सियासी कारकुनों और वोटर्स हौसला पस्त नहीं हुए। तो सियालकोट ज़िले दस्का कस्बे में तकरीबन 2 दर्जन पोलिंग ऑफिसर्स को बैलेट बॉक्स के थैलों समेत अगवा कर लिया गया। लिहाजा अपोजिशन पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज ने जिमनी इंतखाबात के दौरान दस्का में पोलिंग के रोज़ की गई भारी धांधलियों के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान और एजेंसियों को सीधे तौर पर जिम्मेवार ठहराया।
जो लोग ये कह रहे हैं ना कि ये लोकल सतह की धांधली हुई थी, इसमें लोकल PTI involve है, इसमें लोकल एडमिनिस्ट्रेशन इन्वॉल्व है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ था। इसमें एजेंसीज इन्वॉल्व थी जो इमरान खान वोट चोर के नीचे आती हैं, और वो हाईएस्ट ऑफिस से जिस पे इमरान खान कब्जा करके बैठा हुआ है, जिसको प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस कहते हैं, वहाँ से ऑर्डर्स और इंस्ट्रक्शंस के बगैर एक सुई भी नहीं हिल सकती। तो मैं ये अच्छी तरह जानती हूँ कि वो नाम मेरे पास आ चुके हैं। मैं सिर्फ ये इंतज़ार कर रही हूँ कि ECP के पास क्या क्या सबूत हैं वो सामने आएँ, और मैं ये इंतज़ार कर रही हूँ कि ये ख़ुद सच बता दें और मज़ीद शर्मिंदगी से बच जाएं, वरना वो हकाइक मुझे अवाम के सामने लाना पड़ेंगे। मैं ये समझती हूँ कि अगर वो इस्टेब्लिशमेंट गैर जानिबदार नहीं है तो उनको गैर जानिबदार होना चाहिए, और इलेक्शंस लड़ना, पॉलिटिकल जो मैदान है, पॉलिटिकल जोड़ तोड़ है, सियासी हिकमत अमली है, उसमें न सिर्फ ये कि दखल अंदाजी करना, बल्कि एक पार्टी को सपोर्ट करना, एक नाकाम खान को, वोट चोर को सपोर्ट करना जो खुलकर अवाम के सामने आ चुका है, जिसने अवाम की ज़िंदगी अजीरन कर दी है, एक ऐसी हुकूमत को दवाम देने की कोशिश करना, उसके पीछे खड़ा होना, उसके लिए कोई एफर्ट्स करना, अगर वो ये कर रहे हैं तो उनको नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये अवाम के सामने आके खड़े होने वाली बात है जो कि किसी भी तरह अदारे के लिए अच्छी नहीं है।
किस तरह उन्होंने पोलिंग के थैले ही, वोट्स के थैले ही उठा के भाग गए। और आप उस प्रिजाइडिंग ऑफिसर का क्या नाम है उसका, वो जो एक तसद्दुक हुसैन है, उसने भी ये गवाही दी है। उसने गले में अपना कार्ड भी पहना हुआ है, उसने अपना नाम और पोलिंग स्टेशन नंबर भी बताया है और उसने कहा कि हमें ज़बरदस्ती कहा जा रहा था कि इलेक्शन कमीशन की गाड़ी में नहीं, दूसरी गाड़ियों में बैठो और मतलब अगवा हो जाओ। इसी तरह वो जो वोट चोर एक प्रिजाइडिंग ऑफिसर PTI का कारिंदा पकड़ा गया है, वो वोट का थैला चोरी करके फरार हो रहा था, उसको रंगे हाथों पकड़ा है और वो सब वीडियोस अवाम के सामने हैं।
आखिरकार पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने पंजाब सूबे के पार्लिमानी हल्का NA 75 के लिए दस्का में पोलिंग के दौरान खुलेआम हुई चुनावी धांधलियों के मद्देनज़र नताइज को कलअदम करार दे दिया है और NA 75 के पूरे हल्के में दोबारा इंतखाबात 18 मार्च को कराने की तारीख का ऐलान कर दिया है। ताहम अपोजिशन पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग N ने इलेक्शन कमीशन के फैसले का खैर मकदम करते हुए चुनावी धांधलियों में मुलव्विस इमरान खान की हुक्मरान जमात PTI के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का मुतालबा भी कर दिया है।
Pakistan Reporter में अभी बाकी है कराची में पीने के पानी से महरूम मुहाजिर ख़ानदानों में गम व गुस्से का गुबार। लेकिन इससे पहले वक्त है Pakistan Reporter के खुसूसी सेगमेंट तेज़ रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनीदा खबरों पर।
भारत और पाकिस्तान के माबैन DGMO सतह पर टेलीफोनिक राबिता होने की खबरें आईं। पाकिस्तानी फ़ौज के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने DGMO यानी director general of military operation के माबैन टेलीफोन पर राबिते की तस्दीक की और दोनों मुल्कों के दरमियान कंट्रोल लाइन पर 1987 जारी जंगबंदी मुआहिदे समेत तमाम बाहिमी मामलात बातचीत से हल करने की सिमत में आगे बढ़ने की ख्वाहिश जाहिर की। पाकिस्तानी फ़ौज के मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने सच्चाई का एतराफ़ किया कि 2003 में दोनों मुल्कों के माबैन सीज़ फायर मुआहिदे को मज़ीद मजबूती दिए जाने के बावजूद पिछले 2 बरसों में खिलाफ वर्जी की वारदातें बढ़ीं।
पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी की जानिब से फ्रांस के खिलाफ की गई मुतनाज़ तकारीर को लेकर दोनों मुल्कों के दरमियान सिफारती ताल्लुकात बेहद कशीदा हो गए। सदर आरिफ अलवी ने मजहबी आज़ादी और अक़लियतों के हुकूक पर पाकिस्तान में मुनाकिदा एक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में फ्रांसीसी पार्लियामेंट में शिद्दत पसंदी पर लगाम कसने के लिए मंजूर किए गए बिल को पूरी इस्लामी उम्मत के खिलाफ साजिश करार दिया। नतीजतन फ्रांस की वज़ारत ख़ारिजा ने पाकिस्तानी सदर आरिफ अलवी की बयानबाजी को अपने अंदरूनी मामलात में बराह रास्त मदाखलत बताया और फ्रांस में पाकिस्तानी सफ़ीर को तलब करके सख्त एतराज़ जताया। काबिल गौर है कि फ्रांस में गुज़श्ता साल इस्लामी शिद्दत पसंदी के जुनून में हुए दहशत गर्दाना हमलों के मद्देनज़र फ्रांस हुकूमत में इस पर लगाम लगाने के लिए इस तरह के कानून लाए गए।
पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर में एक डॉग शो के दौरान दो ग्रुपों में हुए आपसी झगड़े के बाद भगदड़ मच गई और इस भगदड़ के नतीजे में कई लोग बुरी तरह जख्मी हो गए। पुलिस ने मौका वारदात पर पहुंचकर बसंत फेस्टिवल के दौरान खुलेआम फायरिंग करने वाले दोनों ग्रुपों के लोगों को गिरफ्तार करके मामला रफा दफा करवाया। लाहौर के मकामी बाशिंदों ने कहा कि हर साल जश्न बहारा फेस्टिवल की तकरीबात के दौरान डॉग शो का वो बड़ी बेसब्री से इंतजार करते हैं, लेकिन बाअसर अफराद की आपसी लड़ाई ने इस बार सारा मजा किरकिरा कर दिया।
पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान की हुक्मरान जमात PTI के लीडरों के दरमियान अंदरूनी इख्तलाफात बढ़ गए हैं। ये सच्चाई वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपनी पार्टी की हुकूमत वाले खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर के हालिया दौरे में सामने आई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पेशावर पहुंचने पर PTI के पार्लिमानी लीडरान का हंगामी इजलास तलब किया, लेकिन पाकिस्तानी सीनेट के आइंदा इंतखाबात पर सियासी तबादला ख्याल करने के लिए बुलाए गए इस इजलास में पार्लियामेंट और सूबाई असेंबलियों के तकरीबन 1.5 दर्जन अराकीन शामिल नहीं हुए, जबकि नौशहरा में जिमनी इंतखाबात में PMLN की शानदार जीत के बाद वज़ीर दिफा परवेज़ खट्टक के भाई लियाकत खट्टक और सुल्तान महमूद PTI से पहले ही बरतरफ हो चुके हैं।
आखिर में रुख करते हैं पाकिस्तान की इख्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची का और जायज़ा लेते हैं कराची में पानी की शदीद किल्लत को लेकर मच रहे हाहाकार का। पाकिस्तान की पोर्ट सिटी कराची के बाशिंदों, खासकर मुहाजिरों का कहना है कि सिंध में अपोजिशन पार्टी PPP की सूबाई हुकूमत की वजह से उन्हें पूरे साल ही बिजली और पानी जैसी बुनियादी सहूलियात तक से महरूम रहना पड़ता है। लेकिन मौसम गर्मा का आगाज़ होते ही उनके साथ बिजली और पानी की सप्लाई में इम्तियाजी सुलूक मज़ीद बढ़ जाता है।
ये मंजर है पाकिस्तान की इख्तिसादी राजधानी और पोर्ट सिटी कराची का। पाकिस्तान में पानी की शदीद किल्लत को लेकर यूं तो चारों सूबों में हाहाकार मच रहा है, लेकिन मौसम गर्मा के आगाज के साथ पाकिस्तान में सिंध सूबे की राजधानी कराची के लोगों को पीने तक के लिए पानी मिलना बेहद मुश्किल हो जाता है। हालांकि Karachi water and sewerage board के हुक्काम ये दावा करते हैं कि शहर के 3 करोड़ लोगों को पानी मुहैया कराने के लिए उनके 14,000 मुलाजिमीन रात दिन मुस्तैद रहते हैं, लेकिन वाटर बोर्ड के दावों के बरक्स कराची में बूंद बूंद पानी के हुसूल के लिए लोगों को लंबी लाइनों में अपनी बारी का घंटों इंतजार करना पड़ रहा है।
जिस तरह गवर्नमेंट गरीब को पीसा जा रहा, मारा जा रहा है, महंगाई पे होती जा रही है, पानी का इनको तकलीफ है पानी की, किसी को बड़े को बताए कोई जितने भी लीडर बने हुए हैं अभी, इनको किसी को पानी की तकलीफ है तो कोई एक बता दो मुझे, एक कोई लीडर बता दो कि इनको पानी नहीं मिल रहा है या इस तरह से डब्बे लेके लाइन पे खड़ा हुआ है, कोई लीडर बताओ एक, कोई है इस तरह का? घर बैठे सब कुछ मिल रहा है, मौज कर रहे हैं, गाड़ियों में घूम रहे हैं, लाखों रुपया तनख्वाह मिल रही है।
हम हुकूमत से यही चाह रहे हैं, मुझे पानी आ जाए। मेरे गली में 20 साल हो गया पानी नहीं आ रहा। हम लोग पानी के लिए बेजार हैं। गली इतनी दबी हुई है, मैं टैंकर भी नहीं गिरा सकते हैं। टैंकर भी गिराते हैं तो खारा मिला के दे के जाता है, खारा मिला के दे के जाता है। तो हम कहाँ जाएं, आप बताएं। खारा पानी पिला सकते हैं, बच्चों को बीमार कर सकते हैं।
कराची के बाशिंदों का कहना है कि वाटर बोर्ड में बदउनवानियों का बोलबाला उरूज पर पहुंच गया है, लिहाजा वाटर बोर्ड के मुलाजिमीन की सांठगांठ की वजह से पूरे कराची शहर में पानी टैंकर माफिया मनमानी कीमतों पर पानी फरोख्त कर रहे हैं और उन्हें मजबूरी में उनसे पानी खरीदने पर मजबूर होना पड़ रहा है। वाटर बोर्ड की तरफ से कराची में पानी सप्लाई पाइपों की मरम्मत के लिए जगह जगह गड्ढे तो खोदे जाते हैं, लेकिन इसके बाद लंबे अरसे तक कोई खैर खबर लेने तक नहीं आता।
10-10 दिन पानी नहीं आता, कोई पूछने के लिए नहीं आता। ये गड्ढे खोद के गए हुए पूरे इलाके के अंदर, उसके बाद नहीं पता कि इसमें होना क्या था भाई, किसी की कब्र बनानी थी या पानी की लाइन डालनी थी इसके अंदर। अभी तक गड्ढे खुदे हुए।
यूं तो पूरे कराची शहर में ही पानी की शदीद किल्लत को लेकर मकामी बाशिंदे परेशान हैं, लेकिन सितम ज़रीफ़ी ये है कि कराची में पानी की फराहमी में सबसे ज़्यादा सौतेला सलूक गरीब मुहाजिरों की रिहायशी बस्तियों से किया जा रहा है। इसकी एक बड़ी वजह है सिंध में सूबाई हुकूमत चलाने वाली PPP और मुहाजिरों की पार्टी MQM के दरमियान सियासी रस्साकशी की रिवायत। मुतासिरा मुहाजिरों का कहना है कि बिजली और पानी के बिलों की वक्त पर अदायगी के बावजूद उनकी रिहायशी बस्तियों से इम्तियाजी सुलूक किया जाता है।
पानी जो ख़रीद ख़रीद के हम लाते हैं, पानी टैंकर मंगवाते हैं, टैंकियों में डालते हैं, बड़े मसले मसाइल हैं यहाँ पर।
घर में जो है आदमी होते नहीं है, जाहिर सी बात है वो काम पे गए हुए होते हैं, तो इसके लिए प्रॉब्लम होता है कि पानी भरने के लिए फिर हम लोग कहाँ जाएं।
सिंध सूबे की राजधानी कराची में मुहाजिरों की रिहायशी बस्तियों को बिजली और पानी की फराहमी में इम्तियाजी सुलूक को लेकर MQM के लीडरान हमेशा से आवाज़ उठाते आए हैं। यही नहीं, जमाते इस्लामी भी कराची में बिजली और पानी की किल्लत को लेकर शदीद एहतजाजी मुजाहिरे कर चुकी है।
लेकिन कराची में बिजली पानी के लिए आवाज़ उठाने वाले लीडरों और सियासी कारकुनों को मुंतशिर करने के लिए हुकूमत तानाशाही हरबे इख्तियार करती रही। यही वजह है कि हुक्मरानों को शर्मसार करने के लिए मुजाहिरीन अब अजीबो गरीब तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं।
इसके साथ ही Pakistan Reporter का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। Pakistan Reporter के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते इसी रोज़ इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज़।
यार यासी सरतोज दीजे
सुबहुक वाव क्या ज़ानि बुलबुल क्या छु नालान, सुबहुक वाव क्या ज़ानि बुलबुल क्या छु नालान, सुली आव सुली द्राव सु दामान दुनित गोम।
कंदारी रूदस वनहारी वसी वाय कंदारी रूदस वनहारी वसी वाय। मक चान क्या बनित आम शर जिगरिक ज़हत नो जाम मक चान क्या बनित आम शर जिगरिक ज़हत नो जाम।